इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बताएंगे सुप्रीम कोर्ट के फैसले से जूडी हुई और मध्यस्ता को लेकर के ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि मध्यस्ता से फैसला होगा ये बात सामने आई है हाला कि जो अभी शुरुआती तोर पर जानकारी मिली है कि एक गज को लेकर कि ये बात कही गई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तो आज सब की निगाहें सुप्रीम कोर्ट पटिकी हुई थी और पहले ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये साफ कहा गया था कि अगर मध्यस्ता की एक फीजदी गुंजाईश है तो कोशिश होनी चाहिए इससे पह की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं मध्यस्ता को लेकर अयोध्या केस मध्यस्त सुलजाएंगे तो तस्वीर साफ हो गई है इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं अयोध्या केस पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला मध्यस्त इस फैसले को सुलजाएंगे इसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि मध्यस्त का एक पूरा पैनल होगा तो देखना ये होगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मध्यस्त के नाम भी सुझाए जाते हैं क्योंकि इससे पहले जब सुनवाई हुई थी तो तमाम पक्षों से कहा गया था कि वो मध्यस्तों के नाम सुप्रीम कोर्ट को दे और उसमें से तमाम पक्षकार हैं चाहे निल्मोही अखाड़े की बात करें या फिर हम मुसलिम पक्षकारों की बात करें तो उन्होंने मध्य मध्यस्तों के नाम सौपे भी थे लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या मध्यस्तों के नाम भी सुप्रीम कोर्ट आज तै करता है ये बात पहले ही साफ हो चुकी है कि मध्यस्तों का एक पैनल होगा जो इस पूरी प्रक्रिया को करेगा हलकि टाइम लाइन क्या दी जाएग से मामला सुप्रीम कोर्ट में चाव रहा था वो उसी तरीके से आगे बढ़ेगा लेकिन एक बात तो साफ है कि चुनाव नस्दीक है और चुनाव से पहले मध्यस्ता का जो देश की सर्वोच अदालत ने फैसला दिया है उसके बाद कम से कम कुछ समय के लिए इस पर सियासत क पड़ेगा और इसी मुद्दे को लेकर कि दशकों से देश में सियासत होती आई है लेकिन कहा जा सकता है कि सुप्रीम कोट ने जो फैसला दिया है मध्यस्ता को लेकर उस पर सियासत पर लगाम लग सकती है हमारे से होगी अनुराग लगतार हमारे साथ बने हुई है अनुर विवाद को लेकर के एक कह सकते हured कि लेंडमार्क जज्रूएंट neia कोर्ड जाएगा और मैं महतुपूंक बातें जो अभी जज्रूएंट आईएं वो मैं बता दूँ कि मेडियेशन के लिए एक पैनल बनेगा, पैनल अपॉइंट हो गया है, पैनल जो अपॉइंट हुआ है, उसमें मैं नाम आपको बता दूँ कि जस्टिस खलिफुला और श्री श्री रवी शंकर, ये दो नाम पैनल में एक तरीके से अपॉइंट कर दिये गए हैं और उसके बाद ये कहा गया है कि को आप कर सकते हैं ये बाकी मेंबर्स को, इसी सब्ता, एक सब्ता के अंदर मेडियेशन की शुरुवात होगी, टीन मैंबर्स का पैनल होगा, और सुप्रीम कोट ने कहा है कि एक टाइम बाउंड मेडियेशन होगा, फैज सूट डिसाइड कर रहे थे उसकी बजाए एक कोशिश की है कि मेडियेशन के जरीए इस मामले को सुलजाया जाए मेडियेटर्स अपॉइंट कर दिये गए हैं जस्टिस खलीफुला रविशंकर दो लोग अपॉइंट कर दिये गए तीन लोगों का पैनल होगा को आप्ट कर सकते हैं तीसरे मेंबर को ये साफ तोर पर कहा गया और साथ ही इसी सब्ता फैजाबाद में शुरुआत हो जाएगी मेडियेशन की यानि और एक टाइम बाउंड होगा कितना टाइम दिया है उसके बारे में अभी कोट ने नहीं बताया है विदिन अवीक ये स्टार्ट हो जाएगा मेडियेशन का प्रोसेस और कितना समय लगेगा कितना समय इसके लिए दिया है उसको उस पर नजार रखना होगा वो भी देखेंगे लेकिन फिलाल ये चीज़ साफ है कि तीन लोगों का मेडियेशन पैनल तमाम जो इस मामले में पार्टीज है अला कि जो हिंदू पक्षकार है उनमें से अगर एक को छोड़ दिया जाए निर्बोई अखाडे को तो बाकी लोग मेडियेशन के पक्ष में नहीं थे लेकिन उसके बावजूद को इसको ओवर रूल करते हुए कोड ने मेडियेशन पैनल बना दिया है और इसके जरिये मेडियेशन के कोशिश होगी एक सब्ता के अंदर ये कोशिश शुरू होगी पैनल अपॉइंट हो गया यह महतुपूर्ण बात है और सबस्के महतुपू देखे एडवाइस मांगा था सुप्रीम कोड ने मद्यस्ता के लिए कि तमाम पक्ष अपने अपने नाम सुझा सकते हैं कुछ लोगों ने अपने नाम सुझाए भी कुछ ने कोई सुझाव नहीं दिया मुस्लिम पक्षकारों ने खासकर यह कहा कि जो भी कोड करते हैं उसके बाद यह अब आप जो एक पैनल जो पाइंट किया है उसमें यह नाम आ रहे हैं तीन मेडियेटर्स के नाम मैं आपको आप साफ तौर पर अब स्थितिस पष्ट हो रही है तीन मीडियेटर्स के नाम आपको बता दें कि एक हैं सुप्रीम कोड जज्ज जस्टिस खलीफ उल्ला दूसरे हैं श्री श्री रवी शंकर और तीसरे हैं श्री राम पंचोल तो तीन नाम आप साफ हैं तीन मीडियेटर्स होगे तो पर दें कि एक मामले में मेडियेशन होगा यानि मध्यस्ता से रास्ता कुछ निकालने की कोशिश की जाएगी इसके लिए इन लोगों ने तीन मेडियेटर्स के नाम तैय किये हैं ये पैनल है तीन मेंबर्स का जिसको हेड करेंगे जस्टिस खलीफ उल्ला जो की सुप्रेम कौर्ट के रिटार्ड जजज है और उसके लावा उस पैनल में श्री श्री रवी शंकर है और एक वकील है चि एक हफते के अंदर इसका जो प्रोसीडिंग है जो बादशीत है वो शुरू की जाए और ये बादशीत जो होगी वो फैजाबाद में होगी और राज सरकार यानि कि यूपी सरकार उसके लिए जो ज़रूरी इंफ्रास्ट्रेक्चर है वो मौहया करेगी और उनके देखरे में ये सारा होगा और एक हफते के अंदर ये बातशीत सभी पक्षों से ये जो पैनल है वो शुरू करेगी और चार हफतों में जो भी प्रोग्रेस रिपोर्ट है कि कहां तक मेडियेशन कहुंची किसका क्या राय है क्या रुख है ये सुप्रिम को दिया जाएगा तो चार सुप्रिम को दिया था कि मेडियेशन और ये जो मुकदमा है वो दोनों साथ साथ चलता रहे लेकिन आज की ऑर्डर में ये बिल्कुल साथ नहीं किया गया है तो अभी इस पर कयास लगाए जा रहे है कि क्या साथ साथ मुकदमा चलेगा या नहीं वो अपना स्टेंड अप सुप्रीम कोर्ट ने इस मैटर को एक्स्टीमली कॉन्फिदेंशल रखने हो का है और मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि प्रिंट और अलेक्ट्रॉनिक मीडिया मीडियेशन की प्रोसीडिंग्स को रिपोर्ट ना करें सब्सक्राइब करेंगे और कोर्ट ने जो भी पार्टी नाम सुझाए तो उस नाम पर भी गौर्ट ने इस पर भी बोला है कि पैनलिस्ट या फिर जो पार्टी से वो किसी को ना बताएं शेर ना करें जानकारिया ने स्पेस्टिकली का है सारी पार्टी को और मीडियर को मीडियर की प्रोसीडिंग रिपोर्ट नहीं होगी और मीडियेशन में अगर मीडियेटर की सब्सक्राइब करेगा और नको कोई तो वह सुप्रीम कोर्ट से उस बात को क्लैरिफाइड रहे हैं और यह सुप्रीम कोर्ट का विशेशादिकार है कि वह किसको मीडियेटर अपॉइंट करता है तो यह आप पक्षकार को सुन रहे थे और बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं कि तीन मध्यस्तों का यह पैनल है मध्यस्ता की कारिवाई शुरू होगी और चार हफतों में प्रोग्रेस रिपोर्ट सौपी जाएगी मालिकाना हक को लेकर के मुकदमा चलेगा या नहीं ये तस्वीर अभी साफ नहीं है अनुराग के पास चलते हैं अनुराग एहतेशा महतपूर जानकारी बता रहे थे क्योंकि चार हफते के अंदर प्रोग्रेस रिपोर्ट देनी होगी लेकिन चर्चा इस बात पर थी कि डेडलाइन क्या होगी टाइमलाइन क्या होगी चार हफते दिया गया है यानि कि ये मान लिया जाए कि चुनाव के बाद तक ये जो पूरी प्रक्रिया है चलती रहेगी और जो सियासत इस पर हो रही थी कुछ हद तक उस पर डगाम लगेगी देखे देखे बिलकुल कई मैं तो पूर्ण चीजें इस जज्जमेंट में एतशाम हमारे साथ जुड़ गए हैं कोट से बाहर आ गए हैं एतशाम दो चार चीजें हमको समझाईए कि एक की जो मीडियेशन में क्या-क्या हुआ है आज क्या-क्या चीजें अपॉइंट कर दिया गया ह देखे आज जो सुप्रिम कोट ने आदेश दिया है उसमें एक पैनल का गठन कर दिया गया है ये तीन सदस्ये पैनल है जो कि जिसको हेड करेंगे जस्टिस एम खलीफ उल्ला जो कि सुप्रिम कोट के रिटार्ट जज हैं इसके लावा उस पैनल में दो और लोग हैं एक श कर सकते हैं यानि इस मेंबर की जो पैनल है उसकी तादाद बढ़ाई जा सकती है और यह जो मेडियेशन है यानि आपसी बात्चीत की सभी पक्ष आपस में बैट कर बात करेंगे और उसकी मध्यस्ता यह पैनल करेगा यह इसकी शुरुवात एक हफते के अंदर होगी फैज के हक में थी आगर मान ली यह भी हैं रेकोर्ड में दर्धेन को नहीं होगा यह जाकर वह बातनु में की त्या Assass स्प्रöm कोर्ट को दे कि कॉन लोग मेडियेशन में किस तरह से होगी या नहीं होगी यानि मेडियेशन में शामिल होना बाइंडिंग है सारी पार्टीज पर एक तो ये चीज़ पश्ट करें और दूसरा ये बताएं कि तो इसका मतलब अगले एक डेट दो महिने तक इस बारे में कोई रिपोर्टिंग तो होगी नहीं अब बिल्कुल एक दो महिने नहीं जब तक मीडियेशन चलेगा मीडियेशन की उपर हाँ जो सुप्रिम कोर्ट में मुकदमा चल रहा है आजाएगी लेकिन जो लोग राए देना चाहते हैं उनकी राए भी रेकॉर्ट पे आजाएगी और फिर सुप्रिम कोर्ट देखेगा कि क्या मीडियेशन वेल हो रहा है या मीडियेशन से कोई रास्ता निकलता हुआ नजर आएगा तो सुप्रिम कोर्ट इसको आगे परस्यू करेगा अगर नहीं निकलता नजर आएगा तो वो मीडियेशन खतम भी होता है आएगा आखरी चीज की जो नाम सेलेक्ट किये गए पैनल अपॉइंट करने के लिए क्या यह जो पेडिशनर थे उन्होंने इस सुझाये थे जो पार्टी इस मामले में या कोट ने अपनी तरफ से अपॉइंट किया कुछ नाम थे और कुछ लोगों का जो सजेशन आया उसके बुनियाद पर सुप्रिम कोट ने यह तीन सदस्य पैनल बनाया है और अब उनको भी आजादी दी गई है कि कुछ और पैनल को भी उसमें कुछ और लोगों को इंक्लूट कर सकते हैं यह समझ सकते हैं कि अब इस बुद्धे पर पूरे पर चर्चा शुरू होगी मीडियेशन पैनल के साथ बाकी सारी पार्टीज की लेकिन मीडिया में चर्चा काफी हद तक बंद हो जाएगी जब तक की मीडियेशन का प्रोसर्स चलेगा अगर इस बीच में कोई डेट आती है रेगुलर हेरिंग की ओपन कोट हेरिंग की तो उस पर चर्चा शुरूर हो सकती है वरना इस पर पूरी तरह से विराम जब जाएगा अब माहौल कैसा है अयोध्या में बिल्कुल अयोध्या में लोगों का कहना है कि जो कुछ हो जल्दी हो इन लोगों का मयध्या के तमाम सादूसंत मेरे साथ मौजूद हैं समझ होता एक रास्ता दिखाया है सुपरिम कोर्ट ने और एक सप्ता के अंदर लोग अयोध्या में ही पौरता करेंगी फिर बटक गए लोग, अभी 70 वर्सों से लोग बटक रहे थे, आज पुना बटक गए, अध्याक के साधुसंत क्या अध्याक साधुसंत नहीं है, जो यहां का मूल लिवासी है, जो यहां साधुसंत यहां के विशे में वो जानता है कि रवी संकर जानते हैं, वो सुत रूम स पूरे देश में वेपार करते हैं उसी परकार रवी संकर सुथ रूप से वेपारी है फिर अब मध्यस्ता फिर गडवर हो गया मध्यस्ता नहीं हो पाएगा इससे कोई हल नहीं निकलने वाला क्योंकि अध्या में साधु संथ जो जानते हैं राम जी के बारे में राम जनम सब्सक्राइब कोई मस्जिद नाम की कोई चीज नहीं बनेगी सम्झाओता वार्ता होगी मध्यस्ता प्रेम कोड का यह जो डिसिजिजन आया है अच्छी डिसिजिजिन है ले रहे हमको कोई परशाई नहीं है लेकिन अजोग्या के साधु महात्माव में से भी एक रखलना लगी सब्सक्राइब कोई और विल्कुल विल्कुल आप बताएं कि क्या है अगर समझे होता होता है तो क्या बुराइब देखें अब ये बहुत अच्छा मौका मिला हुआ है हम लोगों का, हम लोगों को जो मौका मिला हुआ है, अब ये जो धूमिल शबी हम लोगों को थी, अब उसको साप सुतरा कीं बनाने का मौका मिल गया है और मैं चाहता हूँ कि बाहरी लोग यहां पर ना आएं समझोते में हम अजोध्या के हिंदू मुसलिम बैठे हैं हम अजोध्या वासी मिल करके सीधा बात करेंगे हमको उम्मीद है कि हम लोग ये साबित कर देंगे कि वाकही में हम सब राम के बंसाज हैं हम हिंदू मुसल्मान राम के बंसाज हैं अध्या के किसी लोग को इसमें सामिल नहीं किया गया है, तीन लोग हैं जिसमें सुप्रिम कोर्ट के रिटायर जश्टिस हैं और सिरी सिरी रक्षंकर हैं और चन्नेई के एक अधिवक्ता हैं उनको सामिल किया गया, अध्या में ही वारता होगी लेकिन अध्या के कोई साधू विलकुल जहां तक अइसा हुआ है तो अजोध्या के लोगों को सामिल करना चाहिए था अजोध्या का ही मामला है विलकुल लगी इसको लेकर कि लोगों की राय अलग-अलग है लेकिन आज सुप्रीम कोट ने ये महतपूर फैसला दिया है हम चलते हैं मिताब सिना के पास अमिताब जो हमने पिछली सुनवाई में देखा था कि जो तमाम पार्टीज हैं तमाम पक्षकार हैं उनकी मध्यस्ता को लेकर के राय अलग-अलग थी खासकर रामलला विराजमान और हिंदू महसाबा ये समझोते के खिलाफ था अब मध्यस्ता के जरीए ये पूरा मामला द जरेके सारे पक्षकारों को बातचीतके मस्लेकों हो सकता है कि वहाँ वाद विमाद होता लेकिन मध्यसता होगी तो तमाम पक्षकार करेंगे इह अच्छी पहले लेकिन सबसे जो बड़ी एहम बात है वो है कि स्री राम जनभूमी न्यास, विश्व हिंदू परिशद, जिसने पिछली हीरिंग में साफ साफ कह दिया था कि राम लल्ला अपनी जगह से हटने को त्यार नहीं है, वो मद्यस्ता पे नहीं आएंगे, वो अपनी जगह पे बने रहते हैं, दूसरी बात उन्होंने कही थी, कि जो मुसल्मान पक्ष है, वो सर्यू पर मस्जीद को ले जाए, तो इन तमाम बातों पर जब तक सहमती नहीं बनती, तब तक इस मसले का सुलजाय नहीं जा सकता, निप्टारा नहीं हो सकता मद्दस्ता से, तो जाहिर तो पर जो कोशिश हो रही है, वो राम जन्मुमिनास, विश्व हिंदू परिशत, ये तमाम ऐसे हैं, जो राम लला को अपनी जगह से हटाने को तयार नहीं है, और यहीं उनके बात वकील पक्षकार ने पेश की थी, तो ये मुश्किल तो सबसे शुरूआत में ही पैदा होने वा वहाँ पर मौझूद है, जिरोंने लगातार सरकार पर दबाव डाला था कि अध्याजेश लेकर आए, तो उनकी तरफ से भी ये संदेश आएगा अपने कैडर के लिए, अपने लोगों के लिए, कि मध्यास्ता को लेकर वो क्या सोचते हैं, तब सरकार उस पर आगे बढ़ सेहरी वाजपई ने भी काफी कोशिश ली जब तदानमंत्री काल में, लेकिन तभी मद्रस्ता में ये मामला सफल नहीं हो पाया, लेकिन अब कोट से मॉनिटर के हुए मद्रस्ता है, सारा मामला सुप्रीब कोट में जो भी फैसला सुनाया है, उस पर कोई सवाल तो मैं नह बढ़ा करता लेकिन कई बार समझाओते के प्रयास हो चुके हैं और उस प्रयास का प्रड़ाम नहीं निकल पाया था हर राम भक्त चाहता है कि राम लिला की जन्म भूमी पर भब्य मंद्र का निर्माड हो और वह जल्द से जल्द हो किसी भी अस्तर पर बिलंब कोई भी राम भक्त कोई भी पूझ साधू संत नहीं चाहते हैं समझाओते से अगर किसी मामले का हाल हो जाए तो इससे अच्छा कुछ नहीं होता है यह हम लोग पहले भी कह रहे थे या कोड के फैसले के आधार पर कोई निड़े आ जाता है तो उ उसके आधार पर रहाम लाक मंद्र वह उसके भी लोग भी रोद में नहीं हैं तीसरा बिकल्प हमने सदा कहा है कि जब समझाओता और कोड के माध्यम से कोई समाधान का रास्ता नहीं निकलता है तो पिर संसत का रास्ता है यह कानूर बना कर के रास्ता पनाने की बात आती ह लेकिन माननी सरोच नयाले ने जो भी आज निड़े लिया है समझा होते कि टेबिल पर बैठा करके अगर परणाम निकल आएगा तो बहुत अच्छा है हर रामभक्त हर पुझसंत इस प्रतिच्छा में भी कि अगर पूरी पूरी उतनी चुझण देखिए अब लमबा होगा कि नहीं होगा उसमें तो समय सीमा का कुछ बंधन दिया गया है कि चार सप्ताह का अंदर यह मामला नेड़े की स्थिती में पहुंच जाता है तो इससे अच्छी बात कुछ नहीं होगी लेकिन यह पहुंच जाए तो सब को खुशी होगी लेकिन पहुंचने की प्रतिच्छा रहेगी सरी कौरीशू है आज मेट्रो का जो प्रदान मंद्री जी कि लंबे समय से लंबित है दश्कों से मसला चल रहा है तो क्या इसको लेकर के जिर्णा होती रहेगी या फिर मध्यस्ता तक नहीं होगी कानूनी रूप से दो चीज़े हमको समझाइए कि एक की अगर मीडियेशन प्रोसेस में कुछ पार्टी एक बात पर अग्री करती हैं कुछ नहीं करती हैं तो मीडियेशन पैनल कैसे पहुंचेगा किसी फैसले पर देखिए मीडियेशन जब होगा तो उसमें सभी पार्टी को एक कदम पीछे जाना पड़ेगा कुछ कॉंप्रमाइज करने होंगे दोनों ही पक्षों को और कुछ कॉंप्रमाइज करके अगर कोई सेटलमेंट आपसी सहमती में ज्यादा तर लोगों में बन रही है और सुप्रिम को लगता है कि वो जो फॉर्मूला निकल के आ रहा ह लेकिन हाँ फिर जो सुप्रिम कोड का प्रोसीजर है कि एक फैसले को आप दुबारा रिव्यू पेटिशन में चुनोती दे सकते हैं क्यूरेटिव में जा सकते हैं तो वो जो लीगल प्रोसेस है वो रहेगा लेकिन मीडियेशन और जो नॉर्मल एड्जूकेशन है उसमें यही है कि नॉर्मल जो एड्जूकेशन होता है उसमें कानून के तत्थियों के आधार पर फैसला सुनाया जा सकता है वो किसी एक पक्ष के चला जाए किसी के खिलाफ हो जाए लेकिन जब मीडियेशन होता है तो वो कोई ऐसी पेचीदा चीजें जिसमें कोड चाता है कि द होती दी जा सकती है लेकिन पहले कोट यह देखेगा कि जो मीडियेशन से सहमती से जो फॉर्मुला निकल के आ रहा है वो कितना एकसेप्टेबल है वो कोट के विवेक पर डिपेंड करेगा अगर उनको लगता है कि यह फॉर्मुला जादा तर लोगों को एकसेप्टेबल तो क्या इस माएने में ये उससे अलग होगा सुनवाई से इसका फैसला और दूसरा की क्या जल्दी फैसला आएगा क्योंकि जो हेरिंग चल रही थी उसमें तो यह अनुमान था कि 800-99 महीने तो देली हेरिंग करें तब भी लगेंगे तो क्या इसमें जल्दी फैसला आ सकत आइसे लिए कॉर्ट ने कहा कि चार हफतों में आप सिर्फ प्रोग्रेस रिपोर्ट दीजिए फिर देखेंगे कि आगे कैसे चलेगा तो क्या जल्दी हो जाएगा ये कहना मुश्किल है लेकिन हाँ जो मुकदमा है सुप्रिम कॉर्ट में जो टाइटल सूट है जो अलहाबा अपनी तरह चलते रहे लेकिन उसके लिए भी आज के आदेश में क्लारिटी नहीं दी गई है तो जब अगली हेरिंग जो नॉर्मल जो मुकदमा है उसकी जो हेरिंग है उसमें जब वो मुकदमा लिस्ट पे आएगा तब पता चलेगा कि क्या वो मुकदमा भी साथ-साथ या फिर उसको कुछ दिन के लिए रोका जा सकता है। प्रियास कई बार हो चुके हैं लेकिन लोग मानने के लिए तयार नहीं है इंदू पश्कार कोड़ कहता है कि हम इसको नहीं मानेंगे जो भी कोड़ फैसला करें अगर जो है कोसिस हम लोग करना चाह रहे हैं अगर लोग तयार है तो हम बात करेंगे अगर यह मामला कोई हम लोग इस पर पर खूसाएं कि सुप्रिव कूट के चाहराय कि जल्दी जल्दी निड़े हो तो हम इसके लिए कोई हमारा अपति नहीं है हलिप जगनिन साइब हो चाहे राम जी हम चाहे कोई भी जए गोंगयी साहब और एक विशू अगर कोट इस पर कोई फैसला देता है तो एक पार्टी कोई कही नही कई कुछ सवाल यह कि मद्ध start करने हैं और बहुत अच्छा कड़में सप्धूर्य Boss Research में न की जाता है तो मैं तो यह तीनों पक्ष बैठकर साफ नियत इस पर को फैस्ला लेना चाहें तो ले सकते हैं पर्दिसा के रूप में कुछ लोगों का नाम किया है, वो आकर कि हम बैटक होगी सभी परक्सिकारों के बीच में, और परक्सिकारों की बात सुनी जाएगी, फिर उसके बाद में जो निर्डे हो जाएगा, वो ही कोट उसको जिशाइच करेगा, और यह बहुत अच्छी बात और हमारे तमाम सहुगी हमारे साथ बने हुए हैं, अनुराग के पास चलते हैं, अनुराग जो मूल भूमी विवाद है, उसके अलाबा जो गैर विवादित जमीन है, वो उसके मूल पक्षकारों को लोटाने की अपील की गई थी केनर सरकार की तरफ से, तो आयोध्या आक् कोट में आज कुछ चर्चा हुई है? उनसे भी मिलकर के बात कर चुके और बीच का रास्ता निकालने की बात कर चुके अगर आपको ध्यान हो तो आज से 6-7 महीने पहले श्री श्री रवीश अंकर ने पूरी कोशिश की थी हिंदु सभा हिंदु मासभा के वकील हमारे साथ इस वक मौझूदा आप लोग कि मीडियेशन को पर्थ कर रहे थे लेकिन अब तो मीडियेशन ओढ़र हो गया हमारा विरोध मिए सुप्रीम कोर्ट के जज्जमेंट आने से पहले तक आधा अब सुक्रीब का जज्जमेंट आगया है तो हम डिधेशन प्रोश्टीड करेंगे सुप्रीम कोट के सामने के उनका क्या मेडियार के सामने क्या कि मिडियेटर करेंगा कि की आपको उमीद è मेरे रेचाब से इस मेंटर में हमारा स्ट्रेंड कोड कर जजमेंट युद्ष इस मामले में मीडियेशन पॉसिबल नहीं क्योंकि हिंदू मासभा और रामलला विराजमान का क्लियर स्टेंड है कि वह यहां पर एक इंज जमीन भी सैक्रिफाइज नहीं करेंगे और जो बाबर ने किया इतिहास में वह एतिहासिक लड़ाई है जो सुप्रीम कोट के सामने ह हम लड़ रहे हैं इस्टोरिकल रिवेंच के लिए और इसलिए इस मैटर में मीडियेशन पॉसिबल नहीं पर सुप्रीम कोट ने आज अजमाद जज्जमेंट सुनाया है तो सुप्रीम कोट जज्जमेंट को हम वाइट करेंगे और मीडियेशन सामने देखेंगे कि इस माम सुप्रीम कोट ने हमें डियरेट किया तो मीडियेशन पर की आखरी चीजह अगर क्लारीटी दे सकेंगे दो चीजों पर कि क्या कोई टाइम की बाउंडेशन है कि कितने समय में आठ हफते के अंदर कहा है मीडियेटर को अपनी रिपर्ट सम्मिट करने के लिए चार हफते क संसेयर कि लिए स्टेटरस्ट रपॉर्ट सम्टेक возможность करने कि एक हफते बाद यह वाद में ही पुनेक्ट सेयर मतेशन के सभाने हैं किस्ट 아ांइड कए यह सकते हैं कि फीघा कर देले कि प автомобilis तो ये सुनी वक्षबोर्ड के वकील है और तमाम जितने इसमें पक्षकार हैं क्योंकि जितने भी मुस्लिम पक्षकार थे वो समझोते के साथ थे लेकिन अब जो हम सुन रहे थे हिंदू महासभा के वकील को उन्होंने कहा है कि जब तक सुप्रीम कोड का फैसला नहीं आया तब तक वो मध्यस्ता का विरोध कर रहे थे अब वो मध्यस्ता का विरोध नहीं कर रहे हैं जो आगे प्रक्रिया होगी उसमें वो जाएंगे अमिताब सिन्ह से रियाक्षन लेते हैं अमिताब पहले तक जितने भी तमाम हिंदू पक्षकार हैं क्योंकि सिर्फ निमोही अ है चार महीन चार हफ़ते के बाद स्टेटी रिपोर्ट आएगी पिर चार हफ़ते का और समय अरड़ा दे एक हफ़ते का मतलब कर थो मही निकल गए तो फैसला है ने निकल किया तो जाहिए तोर पर विश्व हिंदू परिश्ट जिसका एजेंड ही है राम मंदिकुर्ण देखें आज हमने मानी सुप्रीम कोट में प्रेसिडेंट आल इंडिया हिंदू मासावा की तरफ से तीन नाम दिये थे हमारे अधिवक्ता विवेक सर्मा जी और हम लोगों ने मिन्थन करके लेकिन आज मानी सुप्रीम कोट ने जो तीन नाम दिया है वास्तों में बहुत ही सरानिया दिया है और हम आसा करते हैं तीनों नाम तिरदेव की तरह होगा ब्रह्मा विश्णु महेश की तरह होगा निशीत रूप से जो विसाल समस्या बनी हुए देश के लिए और हिंदू मुसलिम ए सचेप के कारण हमेसा डिश्टर्ब हो जाता था तो अब निशीत रूप से उस समस्या का समधान हो जाएगा और निशीत रूप से हम लोग पूरा सहयोग देने को तयार है और इसमें एक बहुत बड़ी जो बिबाद जान बुच करके राजनितिक बिबाद बना दिया गया धन्यवाद हैं अयोध्यात नरेंडर के पास नरेंडर आपके आसपास लोग भी मौजूद हैं जरा लोगों से बातचीत करिए और बताईए कि क्या सोच रही है अब वो समझोते को लेकर अगले हफ्ते शुरू होगा ना हम बात करते हैं कि आप सुप्रिम कोट ने कह दिया है कि समझोता भी एक विकल्प है एक रास्ता है तो आप लोग कितने सहमत हैं कि समझोते से कोई हल निकल जाएगा ये दि निकल जाए तो हम लोग सो परसेंट सहमत हैं और सारे धर्माचायर सरवोच चन्याले का हम लोग स्वागत अभी नंदन करते हैं एक मोका देना चाहिए था लेकिन हाँ ये जरूर मेरा आग्रह है कि समझोता इस बेस पर होगा कि अगर मस्जिद कहीं बनेगी तो डा हिंदुस्तान एक जुठो के बिरोध करेगा समझोता एक रास्ता दिया गया आप अध्य के रहने वाले हैं क्या है समझोते से हल निकल जाएगा क्या सोथे हैं कई बार प्रियास भी हो चुकि हमें तो ऐसा लगता है कि एक छुनावी स्टंट है और नियाए पालिका और भा तो कई बार पहले ही बात करेंगे अगर मेडियेशन के कुछ नहीं कहेंगे बस तो चुत तमाम लोग हैं वो इस पर कुछ भी बोलने से बच रहे हैं क्योंकि आपको बता दें जो ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है अब मध्यस्ता पर मीडिया रिपोर्टिंग भी नहीं होगी अनुराग के पास चलते हैं अनुराग दिल्चस्प ये है कि जो तमाम नाम मध्यस्त के तौर पर सुप्रीम कोर्ट को दिये गए थे उससे अलग सुप्रीम कोर्ट ने मध्यस्त के नाम तै किये हैं देखें बिल्कुल क्योंकि कोर्ट को ये भी देखना था कि एक cabinets चुनने जा रहे हैं जो पैनल चुना जा रहा है वो भी एक एक्स्त्रा अउड्नरी होना चाहिए श्री रवी शंकर को अगर आप देखें तो वो पहले भी अपने स्तर पर कोशिश कर चुके है mediation करने की जो बाकी स्रीराम पंचु जो हैं वो expert है mediation के उनकी specialty यही है mediation और तीसरे जो Supreme Court के retired justice है तो एक एक तरीके से compact panel है सब experiences में involved है सब चीज़े हैं और साथ ही एधिशाम हमारे साथ मौजूद है और समझ लेते हैं इसको एतिशाम जो नाम दिये थे उनसे अलगी कोर्ट ने अपना तरीके से तै कर दिया कि कौन-कौन लोग होंगे देखिए जो पैनल आप देखें कि तीन लोगों का पैनल है बहुत ही बैलेंस पैनल है जस्टिस खलीफुला एक सुप्रिम कोर्ट के जजज है जिनका अपना एक रिस्पेक्ट है और कानूनी जानकार भी है और मुस्लिम साइट जो है उस पे उनको काफी ट्रस्ट कर सकते हैं कि हाँ ये उनकी बात को समझेंगे दूसरी तरह श्री श्री रवी शंकर है वो कई हिंदू पार्टी से लगातार बात करने की कोशिश कर रहे हैं कई मुस्लिम पक्षकारों से भी उन्होंने बात करने की कोशिश की तो वो एक हिंदू साइट को acceptable हो सकते हैं उनका जिस तरह का इमेज है जो छवी बनी है तो य अहम बात यह कि सुप्रिम कोट ने इस पैनल को ये भी आजादी दी है कि अगर और किसी मेंबर को उसमें लाना है उसकी गुंजाईश है जिससे और बैलेंस लगे पैनल तो उसकी भी आजादी दी गई है कि वो पैनल कुछ और मेंबर को को आप्ट कर सकते हैं एक चीज़ बताईए जिस पर सबकी नजर है सारे दर्शक यह जानना चाहते हैं क्या आठ हफते की जो बाइंडिंग लगा दिये क्या आठ हफते में फाइनल रिपोर्ट दे देना है क्या यह माना जाए कि यह बहुत स्पीड अप हो गया प्रोसेस के होगी पहले तो माना जा अगर यहां पर आर्ग्यूमेंट कानूनी तरीके से होते हैं तो तो आठ हफते का समय बहुत कम है और बहुत स्पीड में यह चल रहा है लेकिन यह आप जानले कि आठ हफता जो अभी इनिशली दिया गया है यह ऐसा नहीं कि आठ हफता में या तो इस पार या उस पार हो सक है कॉम्प्रमाइज के लिए बातचीत के लिए अब देखना यह कि क्या इस दर्मियान यह कोई फॉर्मूला निकल आता है अगर दोनों पार्टी सीरियस होंगे तो जरूर कोई फॉर्मूला निकलेगा और फिर सुप्रीम कोट उसको अपनी नजर से देखेगा लेकिन इतन हफते बाद जो है यह प्रक्रिया शुरू हो जाएगी तो नौ हफते हैं हम एहतेशाम से यह भी पूछेंगी कि इसकी प्रक्रिया क्या रहने वाली है मैं अमिताब सिना के पास चलती हूँ अमिताब हमने पिछली सुनवाई में देखा था कि यूपी सरकार में मध्यस्ता का विरोध किया था अब जब ये फैसला आ गया है तो केशव प्रसाद मौरे कह रहे हैं कि ठीक है हम प्रतीक्षा करते हैं अमिताब आप सुन पा रहे हैं अमिताब तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही है अयोधी चलिए अमिताब मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि जो समय है अब आठ हफते में जो है फाइनल रिपोर्ट देनी होगी उसके बाद समय आगे भी बढ़ाया जा सकता है लेकिन पिछली सुनवाई में मध्यस्ता का यूपी सरकार ने विरोध किया था अब केशव प्रिसाद मौरे कह रहे हैं कि हम फैस्दे की प्रतिक्षा करेंगे मध्यस्ता को देखेंगे देखिए ओचितम नायले का फैसला है मध्यस्ता का फैसला है इसलिए तमाम पार्टी को इसमें आकर बैठना पड़ेगा ही सब को अपनी बात रखनी पड़ेगे ही क्योंकि इसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जानी है जिसे टाइटल सूट पर अंतिम फैसला लेना है पर विश्व हिंदू परिशा जो बहुत बड़ी पार्टी है भवे राम मंदिर निर्मान जिनका नारा है वह पहले ही कोर्ट में कह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट में कह चुके हैं कि जहां पर राम लला विराजमान है उस जगल से उनको हटाय नहीं जाएगा ऐसी कोई मध् स्था करने वाले लगों के लिए यो 3 कमिटी 3 सदस्थ्य कमिटी बनी है लेकिन इतना तो साफ है कि सब जाएंगे और अपना पक्ष जरूर रखेंगे बिलकुल सब जाएंगे अपना पक्ष रखेंगे नरेंगर के पास चलते हैं योध्या नरेंगर क्या तस्मीरे आप हमे सबूटा रहा है इन सबूता है आण सबूत ग मानते हैं सबूत के आधार पर फास्लाद हैं लूग का आस्ता का विशय है मंदिर बनने डीजिए ते यह हुआ सबूत चाहिए NOW जब सारी सबूत एकत्र हो चुके है अगर ऐसा किया गया है तो हम लोगों के लिए बहुत बढ़िया है जो धूमिल हुई छबी हम लोगों की बहुत दिन से आज यह मौका मिला है कि इसी धूमिल सभी को साइब किया जाए करवाने का और मुसल्म आबादी में मसजिद के लिए निर्माण का निर्माण रहा होकृत है कि अब अमन चैन चाहता है कि आप सी शमिटी सी राम मंदिर का निर्माण हो जाए नेकिन इसके पहले हिंदू समाँ हिंदु धर्माचारियों कि इसका पहल किया स्वामि संक्राचाई जी ने भी किया था अब क्या सुम्झवणा ये हैं किसा है ये समझाओता तो अच्छा है लेकिन इसमें अयोध्या का मामला पहले बात तो सुप्रीम कोड ने जो किया है यह है तो सागतियोग लेकिन मेरे समझ में नहीं आता कि इतना दिन लगाने के बाद फिर यह इस डिसीजन पर क्यों पहुंचे हैं कर दो